मैं दिवस के रसे पर उत्तर प्रदीस के मुक्यमंटरी योगी आदे तिनाथ में प्रदीस के सभी कामगर्वस श्वमिकों को हिदय से बधाई दिया है इस मौके पर मुख्यमंत्री योगी आदितिनात ने कहा कि लाउगडाउन के दौरान प्रधान मंत्री नरेद मोदी की नेतुत में पूरे देश में प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के तहत 80 करोण नागनिकों के लिए 1,70,000 करोण रुपए गरीब कल्यान योज के लिए अच्छा दित हुआ है मुख्यमंत्री योगी आदितिनात ने कहा कि इस योजना में कामगर्ज, शमिकों, किसानों से अन्य मजदूरों को भी लाब मिला है उत्तर प्रधेस में शमिकों एवं दिहारी मजदूरों को भरन पोशन का भत्ता भी दिया गया है इसमें 30 लाख निर्मान शमिकों के साथ अन्य शमिक सामिल हैं मुख्यमंत्री योगि आदितनात ने कहा कि प्रधेस में 30 लाख शमिक वर्गों को दूसरी बार एक एक का भरन पोशन भत्ता की रासी जारी कर दी गई है मुख्यमंत्री ने कहा कि सभी कामगर्ज, शमिकों की प्रदेस के मुख्य मंत्री योगी आदितिनात ने कहा कि कोई भी व्यक्ति भूका ना सोई इसके लिए प्रदेस में 18 करोन लोगों को खाद्यान उपलब्द कराये गया है पहले चरण के बाद दूसरे चरण में भी खाद्यान वित्रन का कारे सुरू हो चुका है मुख्य मंत प्रदेस के अपने सभी कामगार और सर्मिकों को हिर्दे से वधाई देता हूँ लोगडाउन के दोरान आदने प्रधान मंत्री मोधीजे के नित्रुतों में पुरे देज के अंदर प्रधान मंत्री गरीब कल्यान पैकेज के माध्यम से असी करोड नागरिकों को एक लाग सत्तर हजार करोड उपे की गरीब कल्यान कारी योजनाओं के साथ आच्छादित करने का कारे हुआ है इसमें कामगार है सर्मिक है किसान है युवा है उद्योग में काम करने वाला जो हमारा सर्मिक है ये सभी लोग इस योजनाओं से अच्छादित हुए है बहुत सारी ऐसी योजनाओं गोशित हुई है जो एक गरीब के लिए एक किसान के लिए एक मुस्दूर के लिए एक क और आदणी प्रधान मंत्री जी की पेंड़ना से उत्तर प्रदेश के अंदर हमारी सरकार ने अपने सरकार ने यहाँ पर निर्माण सर्मिकों के लिए डेली कमाने वाले ठेला, खोमचा, रेडी, ही रिक्सा, रिक्सा, कुली, पलेदार, ग्रामिन और सहरी छितर में प्रिश्वक्रमा सरम सम्मान से आच्छाती थोने वाले 16 काटेगरी के कामगारों के लिए धोबी है, मोची है, नाई है, सुनार है, कुमार है, राजमिस्त्री है, इन सभी प्रकार की जो काटेगरी है, इन सब को हमने भरन पोशन भत्ता देने की और सफ़ता पुरवग अब तक 30 लाग ऐसे सभी निर्मान सरमिकों के साथ साथ अन्य सभी सरमिकों को इस सुर्धाय उपलब्द कराई हैं, आज मुझे बताते वी प्रसंता है कि हम एक बार फिर से अपने 30 लाग इस सरमिक वर्ग को फिर से दूसरी बार भरन पोशन भत्ता की रासी जारी कर रहे हैं, मैं इस उसर पर अपने सभी कामगार और सरमिक बंधों को हिरदे से बधाई देता हूं, सरकार उनके रोजगार के लिए, उनके सुरक्सा के लिए, उन्हें हर प्रकार की समाजिक सुरक्सा देने भरन पोशन की भत्ता की व्योस्ता करने के लिए पूरी तरह प्रतिबद्द है। इसके साथ ही आज हम 18 करोड लोगों को पॉर्टिबिलिटी के माध्यम से खाद्यान उपलब्द कराने की कारयोशना को भी आगे बढ़ा रहे हैं। हमने अब तक दो चणों में 18-18 करोड लोगों को उत्तर प्रदेश के अंदर खाद्यान उपलब्द कराया है। पहले चण में उत्तर प्रदेश से जुड़े वे जो हमारे कामगार थे, जो सर्मिक थे, मंद्रेगा के मस्दूर थे, अन्य नागरिक थे, इन सब लोगों को खाद्यान उपलब्द कराया गया। दोस्य चण में भारत सरकार की योजना के अंतरकत निशुलक खाद्यान उपलब्द कराये गया। अगर रासन कार्ड नहीं बन पाया थे, तो प्रते एक जंपत प्रसासन को इस बात के लिए निरदेश दे गए हैं कि वहाँ उन लोगों के लिए रासन कार्ड बनाए और उन्हें खाद्यान उपलब्द करवाने का कार युद्धस्तर पर करें। जिनने अभी तक रासन कार्ड नहीं बिन पाया है उन्हें हम SDRF के अंतरगत food packet उनको लोग प्लब्ध करा रहे हैं हर एक व्यक्ति को उत्तरप्रदेश के अंदर कोई भूकों नहीं सोने पाएगा चायवा घौम कॉरंटाइन में हो अपने घर में हो या इंस्ट्टिशनल कॉरंटाइन में हो इन सभी के लिए हर प्रकार की विवस्ता प्रदेश सरकार ने की है हर एक नागरिक की सुरक्सा हर एक कामगार और सरमिक की पूरी सुरक्सा सामाजिक सुरक्सा आर्थिक सुरक्सा रोजगार की सुरक्सा के लिए स्रकार पूरी पृतीबत्ता के साथ कारे कर रही है, मुझे विश्वा से मई दिवस, स्रम मेव जैते के संकल्प के साथ हम सबको एक नई पेना के साथ, एक नए उत्तर प्रदेश के निर्माण में आप सबके स्रम और आप सबके परिष्रम से आगे बढ़ने के लिए हमको एक ताकत देगा, मैं आप सब का विनंदन करता हूँ, आप सब को मई दिवस की बधाई देता हूँ, धन्यवद.